हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको एक वन मेले के बारे में जानकारी दे रहे हूँ बहुत ही यूनिक जानकारी है यह यह बोपाल के लाल परेड ग्राउंड में लगा हुआ है और यह दिसंबर के लास्ट वीक में लगता है और यह नौवा अंतरास्टिय मेला है और यहां पर करनाटा उडिसा च्छतिसगर्ड उत्तर प्रदेश और MPK कई दिली महरास्त कई राज्यों के हरवल उत्पाद यहां पर उनके स्टाल लगाए जाते हैं और यह 400 से ज्यादा स्टाल लगे हुए हैं यहां पर और 100 से ज्याद आयुरुवेदिक डाक्टर हैं जो एक कैम्प में छो सबके हाथ देखते हैं नफ्स देखते हैं और रिलाज बताते हैं यह देखिए जड़ी बूठियों के पेड़े दुरलब जड़ी बूठियें जो जंगल में पाई जाती हैं और जिनके बारे में हम नहीं जानते उनका पेड़ों की जानकारी कौन-कौन से पेड़ काम के हैं काई की टेबलेट बनता है यह देखिए यह फगरी मशीन यह यह चोड़ से बूलो ना फोड़ा को है आयरुवेदिक ड़ाई में जो टेबलेट होती है वह सभी टेबलेट बनती हैं आच्छा और यहां जो समान रखे यहां पर हुद सारी जड़ी बूटी हैं मसाले गुड़ और शेयक शेयक पचबड़ी का शेयर बड़ा फेमस हैं और जड़ी बूटी हैं तरह तरह की हैं जो हमारे इलाज के काम आती है पाराज के लिए पाराज के लिए जड़ी बूटी है अचार इसका पेड़ हुगा है तो क्या काम आता है पौदा बस उसी चीज के कामा है अपके अच्छा अगर आप बिजी जाना और उसका पूल फूप इसके लिए आदमी रखता है अच्छा कहते ना कि इससे तीजोरी में रखो तो बर्गत इस पे नहीं होता अच्छा परपल का लर्गा पूल आता है इसी का आता है इसका अच्छा के लाए जाता है और चिरॉंजी अमरवाड़ यह चूरन काई के लिए सारे प्योर उत्पाद हैं फॉरस्ट के वालों के जोर्फ से हैं इसको कैसे इस्तिमाल करना है इसमें कोई मिलावाड़ पानी में 10 ग्राम सहथ के साथ मिलाकर सुबश जाम लेना है अच्छा यह हर्बल है मतलब कोई साइड एफेक्ट नहीं है इस सारे हेल्फ के लिए बैनिफिशियल प्रोड़क्त है यह काई के लट्डू है मैं हाँ यह काफी गुलकारी रहते हैं हाँ और यह कमरदर हार परदर और सर्दी जुखा में भी लाबदा है और प्योर हाँ उसमें क्या इसके नीम के पेड़ में बनता है यह तो इसका इसके गुण भी बहुत जादा प्रिए पेड़ के सारे जड़ी बूटियों के एस्ट्रेक्स से बने हुए ड्रॉफ है जो कापी महंगे हैं कान नाक आख आखो के लाज करते हैं यह और यह हरबल प्रोड़क्ट है कोई साइड एपक्ट नहीं हुए यह देखिए लकड़ी के फर्मिचर है यह फैंसी लकडियों के बने हुए यह देखिए यह कटकुतली हैं गुट्टे-गुडिया जाबुआ से लेकर आए बड़े खुबसूरत और कित्ता समय लगा चालिस हजार की बैल गाड़ी यह जालिस दिन लगा है और यह फूरी चालिस हजार की बैल गाड़ी है फैंसी बहुत ही जादा फिनिशिंग से इसमें काम हुआ है बहुत सुंदर अती सुंदर यह देखिए जो आयुर्वेदिक डाक्टरों की बात में मैं कर रही थी जो नफस नाड़ी डिफरेंट तरीके से देखने हैं और आपको इलाज़ बताते हैं गाई का दूद गी इतने यू एक ही ग्राउंड में सारे मिल जाएं तो यह बहुत काम की जाज़ें अच्छा और इपनी सारी चीज़ों का फाइदा हुआ है थैंक्यू पार वाचिंग फ्रेंड्स पेरी जानकारी अच्छे लगी हो तुमेरे चैनल को लाइक शेयर सब्स्क्राइब ज़रू कर देता है अच्छा माइड भी ब्रावर एक सम्ची खाने से कैंसर कर देता है अच्छा मीटा देता है और यह क्या है यह घर में लगाने के लिए गोबर का बनाया स्वस्ते को अच्छा ओक्यों यह सारे साइड एपक्ट्स तो आपका स्टॉल का नेपाल जाया है और यह बहुत ही कर दो